तो हेलो फ्रेंज स्वागत है आप सभी का एक और नए मेच प्रडिक्शन वीडियो में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे IPL के मेच नमबर 24 के उपर की कौन होगा इस मेच का टोस प्लस मेच बिनर पीछ रिकोर्ट क्या रहने वाला है head to head session और भी बहुत कीश आपको बताएंगे तो वीडियो को हलका सा भी skip मत कीजिएगा ताकि कोई important information आप से छूट न जाए तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं तो ये मेच खेला जाएगा रोल चलेंजर बेंगलोर वर्सस चनल सुपर कींग के बीच में ये मेच आद सामसार 7 बजे से एम चिनना स्वामी स्टेडियों में खेला जाएगा ये बेंगलोर का होम ग्राउंड पीछ है वहीं दोनों टीमों के बीच हुए head to head मैचेस की बात करें लास्ट 10 मैच की तो 3 मैचेस को रोल चलेंजर बेंगलोर ने वीन किया था तो वहीं चैनना स्वार किंग ने 7 मैचेस को वीन किया था यानि चैनना स्वार किंग रोल चलेंजर बेंगलोर के उपर काफी ज़्यादा स्ट्रोंड परता है इस ग्राउंड पर IPL 2023 में अभी तक 3 मैचेस हुए है जिसमें से 33% 1st बेटिंग करने वाली टीम जीती है तो 1st बोलिंग करने वाली टीम 67% मैचेस को वीन की है वहीं इस ग्राउंड का पीच रिपोर्ट देखे तो पीच जो है बेटिंग फेवरेट पीच है टेबल पर पेशर्स है यानि इस पीच पेशर्स को काफी ज्यादा मदद मिलता है विकेट लेने के लिए तो आप अपने फेशर्स पेशर्स को पिक अप कर लिजी का है या आपको अच्छा रेंकिंग दिलाने में मदद करेंगे और आप हेट टू हेट में जीतेंगे गी वहीं टीम कमपरेजन की बात करें लास्ट 10 मेच के बेसेस पे तो रोल चलेंजर बेंगलोर ने 10 मेचेस को प्ले किया था जिसमें 60% मेचेस को विन किया था जबकि चन्ने सुपर किंग ने 9 मेचेस को प्ले किया था और 55% मेचेस को विन किया था Speech का Average Score Roll Challenger Bangalore का 185 का रहता है तो चन्नाई Запर King का 157 का रहता है High Score Speech का चन्नाई방 Super King का 207 का रहता है तो Roll Challenger Bangalore का 218 रन का रहता है Lowish Score की बात करे Shout Roll Challenger Bangalore का 149 का रहता है तो चन्नाईश कोपर King का 82 रन का रहता है अब जान लेते हैं कि इस match का Toast call किस team का रहने वाला है तो इस match का Toast call चन्ने सुपर किंग का रहने वाला है और Toast winner मेरे तरफ से चन्ने सुपर किंग ही रहेगा अगर Toast से जुरा कोई ही changes हुआ तो आपको हमारे टेलगाम चैनल पर अबडेट कर दिया जाएगा तो हमारे टे 10 ओबर में फॉस्ट इनिंग में 76 रन के आसपस रहता है तो सेकेंड इनिंग में 88 रन के आसपस रहता है 15 ओबर में फॉस्ट इनिंग में 121 रन के आसपस रहता है तो सेकेंड इनिंग में 142 रन के आसपस रहता है 20 ओबर में फॉस्ट इनिंग में 179 रन के आसपस रहता है त इसी वीडियो के दिस्क्रिप्शन में आपको हमाया टेलगाम चैनल का लिंक मिल जाएगा तो फड़ा फड़ जोइन कीजिए हमाया टेलगाम चैनल को हमाया टेलगाम चैनल को जोइन करना most important है क्यूंकि टोस या मेश से जुड़ा हुआ कोई भी update आता है तो आपको वहीं पर अब्डेट कर दिया जाता है तो फड़ा फड़ जोइन कीजिए हमारे टेलगाम चैनल को अब बात करें इन दोनों टीमों के प्लेइंग 11 का तो रोयल चैलेंजर बेंगलोर का आपे हैं पे प्लेइंग 11 टीम देख सकते हैं इसमें कोई बीचेंजिस नहीं आएगा अगर को चेंजिस आएगा तो आपको हमारे टेलगाम चैनल पर अब्डेट कर दिया जाएगा टोस के बाद तो फड़ा फड़ा हमारे टेलगाम चैनल को जोइन कर लिजिए गा यह हमारा टेलगाम चैनल है आपको फाइनल मेच बिना टीम यहीं पर दिया जाता है टोस होने के बाद आपको कब entry लेना है कब loss cut book set करना है सारा entry update आपको इसी telegram channel पे दिया जाता है तो फटाप पर telegram channel को join कर लीजिए और जो लोग fan team या dream 11 team खेलते हैं simply आपको किसी भी match update को उपर आ जाना है वहाँ पे आपको fan team लिखा हुआ मिलेगा उस link को आपको open कर लेना है और आप head to head में जीतेंगे भी और आप कहाँ पर over session भी करा दिया जाता है कि कौन से session यास होगा कौन से session नो होगा यहाँ का 4x4 session पास होता है तो फटाप फट जोइन कीजिए हमाई telegram channel को और आप भी आज से कामना सुरू कीजिए तो चलिए मिलते हैं अगले में इसके वीडियो में वीडियो पसंदा है तो आप कीजिएगा चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कीजिएगा हर साल और हमेसा यूँ ही अपडेट पाने के लिए